नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो SBI का आज के दिन रिजल्ट आने वाला था और रिजल्ट पब्लिश हो चुके हैं और रिजल्ट धमाका जैसा हुआ, फिर भी स्टॉक के ऊपर एक भारी भरकम प्रेशर देखने को मिला। तो सब कुछ डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले देखिए बात करूंगा DIVIDEND के बारे में। साढ़े ग्यारह रुपीज़ करके कंपनी DIVIDEND अनाउंसमेंट कर चुके हैं और DIVIDEND आपको मिलेगा 14 जून में और DIVIDEND करीबन करीबन ग्यारह सौ तीस परसेंट के आसपास है कंपनी के फेस वैल्यू के हिसाब से, तो 1130% के आसपास DIVIDEND मिला। तो उसके बाद कंपनी के रिजल्ट के बारे में बात करूँ, सबसे पहले रिजल्ट आपको दिखा देता हूँ। तो नेट इनकम के बारे में बात करूँ तो नेट इनकम देखिए, इस बार कंपनी जो इनकम किया वो बहुत शानदार है, करोड़ों में है। तो पिछले, पिछले सालों में कंपनी ने इनकम किया था 82,600 करोड़ का और इस बार 1,06,000 करोड़ के आसपास, और पिछले बार कितना 98,000 करोड़ के आसपास है। और टोटल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो टोटल एक्सपेंडिचर जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो twelve thousand sorry total expenditure के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं 82,200, पिछले बार था 62,800 और पिछले क्वार्टर्स में था 72,800। तो ओवरऑल बात करूँ तो कंपनी का अच्छा खासा एक्सपेंस को कम किया। और रही बात कंपनी का प्रोविज़न का, वो बहुत इंपॉर्टेंस है किसी भी कंपनी के लिए, क्योंकि प्रोविज़न देखना बहुत जरूरी है। तो उससे पहले कंपनी का नेट प्रॉफिट आपको मैं दिखा देता हूँ। तो नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो net profit for the period, आप इस चीज़ को देख सकते हैं यहाँ पे। तो net profit for the period दो तरीके से अलग-अलग दिया जाता है। तो net profit for the period ये चीज़ को आपको देखेंगे तो सोलह हज़ार छः सौ सात सौ के आसपास, सात सौ करोड़ के आसपास टोटल इनकम किया, जो पिछले बार था चौदह हज़ार करोड़ के आसपास और पिछले साल में था नौ हज़ार करोड़ के आसपास। इसका मतलब ईयर ऑफ ईयर को बीट किया और क्वार्टर क्वार्टर को भी बीट कर पाए। तो रही बात कंपनी का प्रोविज़न के बारे में, तो प्रोविज़न में थोड़ा सा गड़बड़ी देखने को मिला, जिसके चलते ही स्टॉक के ऊपर प्रेशर देखने को मिला। एक्चुअली कंपनी का प्रॉब्लम्स कहाँ हुआ वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए कंपनी के प्रोविज़न के बारे में बात करूँ तो कंपनी 3,300 करोड़ के आसपास यहाँ पे प्रोविज़न देखने को मिला, जो पिछले बार 5,700 करोड़ के आसपास था और पिछले साल में 7,200 करोड़ के आसपास था। इसका मतलब प्रोविज़न कंपनी ने कंट्रोल में लेके आया, फिर भी कंपनी का जो एक्सपेक्टेशन था कि और भी अच्छा खासा प्रोविज़न यहाँ पे कंट्रोल कर पाए, उसको कंपनी ने कर नहीं पाया। और उसके साथ कंपनी का जो एनपीए है, एनपीए का जो परसेंटेज है, नेट एनपीए के बारे में बात करूँ तो 0.67% के आसपास देखने को मिला, जो पिछले बार 0.77 के आसपास है और पिछले साल में 1.20 के आसपास है। इसका मतलब क्वार्टर क्वार्टर में थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है, उतना ज़्यादा चेंजिंग नहीं है। अगर कंपनी का रिटेल बैंकिंग के बारे में बात करूँ तो कंपनी इस बार रिटेल बैंकिंग से कितना पैसा बैंक में लेके आया है वो देख लीजिए, 48,000 करोड़ के आसपास। पिछले बार था 42,000 करोड़ और पिछले साल में था 38,000 करोड़। तो ये था कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। आपको डिटेल्स में जानना है तो मुझे जरूर कमेंट करिएगा। तो आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। और हाँ, थोड़ा सा चार्ट पैटर्न भी आपको दिखा देता हूँ। चार्ट पैटर्न में देखिए मार्केट न्यूज़ आने के बाद, रिजल्ट आने के बाद किस तरीके से गिरावट देखने को मिला, थोड़ा सा प्रेशर यहाँ पे देखने को मिला है। तो उस हिसाब से कंपनी के ऊपर जरूर स्टडी करना। तो ये था आज का डिटेल्स। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। Thank you.